सो गाइस आपको पता होगा कि इंडिया का तहवार फिर से आने वाला है यानि हम IPL मैच के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि काफी लोग IPL मैच को इंडिया का तहवार भी मानते हैं तो BCCI के टीम ने अपने सोसल मीडिया के थुरू लोगों को बता है कि हम IPL मैच को 9th April से सुरू करने वाले हैं जो कि सबसे पहला मैच Mumbai वर्सेस Bangalore के बीच होने वाला है तो दोस्तो आप चाहते हैं अपने IPL मैच को देखना है तो इस वीडियो को पूरा देखते रहे हैं क्योंकि वीडियो में मैं आपको कैसा तरीका बताने वाला हूँ यानि एक ऐसे application के बारे में बात करने वाला हूँ उसके बाद आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड गलर के बटन को क्लिक करके हमारे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लिजे और आपको comment box पे क्लिक करना है तो चलिए वीडियो को यहाँ पे start कर लेते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको वीडियो के description में जाना होगा वहाँ पे आपको एक link मिलेगा आप उस पे click करेंगे तो आपके सामने ये page open हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे install now का button मिलेगा आप इस पर click करेंगे जैसे ही दोस्तो आप install now के button पे click करेंगे उसके बाद आपको सामने यहाँ पे download का button मिल जाएगा आपको इस पर click करना होगा जैसे ही आप इस पर click करते हैं दोस्तो तो आपके सामने यहाँ पे एक pop-up open होगा यहाँ पे आपको okay कर देना होगा जैसे ही आप okay करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं detail पे चली मैं click कर लेता हूँ तो यह जो मरा application है वो download होना शुरू हो चुका है और यह जैसे ही download होता है तो चली हम उसे open करते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं application पूरी तरीके से download हो चुका है चली हम इस पर click कर लेते हैं जैसे ही दोस्तो आप इस पर click करेंगे उसके बाद आपके सामने एक chrome का button यहाँ पे खुल के आ जागा आपको यहाँ पर setting पर click करना होगा जैसे ही आप यहाँ पर setting पर click करते हैं दोस्तो तो यहाँ पर apps को allow करना होगा ज चली open पे click करते हैं जैसे ही दोस्तों आप open पे click करते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं application यहाँ पे open हो चुका है आपको यहाँ पे allow करना होगा उसके बाद यहाँ पर परmison देना होगा permission देने के बाद दोस्तों आपके सामने जो application का user interface है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं application का user interface पूरे अच्छी तरीके से open हो चुका है उसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना होगा यहाँ पे आपको नीचे me का option मिलता है आप इस पर click करेंगे इसके बाद आपको क्या करना होगा यहाँ पे आपको अपना account create करना होता है अगर आप IPL match देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे tap to sign in पे click करके अपने account को यहाँ पे create कर लेंगे यहाँ पे आपके सामने एक page open हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे अपने Facebook याप फिर Google के साथ यहाँ पे create कर सकते हैं दोस्तो आपको एक बात याद रखना होगा कि अगर आप इस application का use करते हैं तो आपको यहाँ पे notification को off रखना है क्योंकि इस application में आपको काफी सारे notification मिलते हैं कुछ काम का होता है तो कुछ काम का नहीं होता है उसके बाद चलिए हम यहाँ पे back कर लेते हैं इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे IPL 2021 का option मिलता है, आपको इस पर click करना होगा, दोस्तों यह तभी काम करेगा, जब आप यहाँ पे अपना account create कर लेंगे, तभी आप यहाँ पे IPL देख पाएंगे, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप अपने सारे highlights को यहाँ पे द लेते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने अपने एक friend को यहाँ पे invite कर लिया है, यहाँ पे सारा detail आपको देखने को मिल जागा, कि match कब है, किसके किसके बीच match है, तो चलिए हम आप वापस अपने application को open करते हैं, तो दोस्तों चलिए हम यहाँ पे IPL 2021 पे click करते हैं क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं, application का जो user interface है, वो open हो चुका है, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अभी है, जितना भी highlights अभी चल रहा है, वो आपको देखने को मिल जाता है, बेसिकली दोस्तों यहाँ पे अभी live match नहीं हो रहा है, कि मैं इस application को काफी time से use करता हूँ, तो जाएए वीडियो के description में वहाँ पे click करिए और अपने application को download करके IPL match को देखिए और enjoy कीजिए